दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का हमारे चैनल shiv katha upay पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? हम आशा करते हैं मित्रों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। आप सभी जानते हैं कि 5 अगस्त दिन शनिवार को पंचमी तिथि है। सावन और पुरुषोत्तम मास यानी कि अधिक मास के इस महासंयोग की पंचमी तिथि पर यदि आप महादेव से अपनी कामना को पूर्ण करना चाहते हैं तो इस दिन यह उपाय अवश्य करें। यदि आपका कोई कार्य लंबे समय से अटका हुआ है या आप किसी परीक्षा में पास होना चाहते हैं तो इस उपाय को अवश्य ही करिएगा। पूजनीय पंडित जी ने अपने शिव महापुराण कथा में इस विशेष उपाय का वर्णन किया है। आप सभी जानते हैं कि सावन का पवित्र माह भगवान शिव को समर्पित माना जाता है और भगवान शिव के इस पवित्र माह में यदि हम भगवान शिव को प्रसन्न कर लेते हैं एक छोटे से उपाय से, तो हमारे जीवन की समस्त कामनाएं पूर्ण होती हैं और महादेव हमारे अटके हुए सभी कार्यों को भी बना देती हैं। तो यदि आप भी अपने मन की कामना को पूर्ण करना चाहते हैं मित्रों, तो इस एक अचूक से उपाय को आप अवश्य ही करिएगा, जिससे कि महादेव की असीम कृपा प्राप्त होगी। चलिए जानते हैं वह कौन सा अचूक सा उपाय है जिसे आप पंचमी तिथि पर करेंगे प्रदोष काल के समय पर, तो महादेव आपके जीवन की सभी कामनाओं को पूर्ण कर देंगे। लेकिन उससे पहले मित्रों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरी आवाज को सुन रहे हैं, चैनल पर आज अचानक पहली बार आए हैं, तो चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे कि हमारा जब भी कोई नया वीडियो आएगा, उपाय आएगा, तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त होगा। विशेष मनोकामना की पूर्ति हेतु आप इस उपाय को अवश्य ही करिएगा। महादेव आपकी इस कामना को अवश्य ही पूर्ण करेंगे। इस उपाय के लिए आपको 31 हरे मूंग के दाने चाहिए होंगे। जी हाँ, वही मूंग के दाने जो आप अपनी रसोई घर में दाल बनाने में प्रयोग करते हैं। 31 हरे मूंग के आपको दाने ले लेने हैं, 31 चावल के दाने ले लेने हैं। ध्यान रखें, सेगा चावल ले, खंडित चावल का प्रयोग का दाना, चावल के दाने का प्रयोग नहीं करना है। साथ में इक-, 31 ही आपको बेलपत्री लेनी है और एक लोटा जल लेकर भगवान शिव के मंदिर चले जाना है। शाम के समय जाएं तो ज्यादा अच्छा होगा, प्रदोष काल के समय। अन्यथा यदि आपके पास सुबह के समय समय है तो आप स्नान आदि से निर्वृत्त होकर साफ और स्वच्छ वस्त्र धारण कर आप मंदिर जा सकते हैं। सबसे पहले तो आपको भगवान शिव का जलाभिषेक करना है। इसके बाद जो 31 चावल के दाने हैं अखंडित वाले आपके पास, यह दानों को क्या करना है, आपको मंदिर की दहलीज पर यानी कि दहरी पर रख देना है। अपनी मनोकामना मन में बोलते हुए आपको यह रख देना है।
इसके बाद क्या करना है, जो 31 हरे मूंग के दाने आप लेकर गए हैं, ध्यान रखिए वह दाने भी खंडित नहीं होने चाहिए। 31 हरे मूंग के दानों को आप अपनी कामना कर नंदी भगवान का जो उठा हुआ पैर है वहां पर आपको रख देना है। इसके बाद जो 31 बेलपत्र आप लेकर गए हैं उस पर आप चंदन या रोली से बिंदी लगाएं और अपनी मनोकामना का स्मरण करते हुए शिवलिंग पर जो माता अशोक सुंदरी वाला स्थान होता है, आपने देखा होगा जहां जल नीचे आता है शिवलिंग से, वहां पर बीचों बीच एक मोटी सी लाइन होती है, वो माता अशोक सुंदरी का स्थान है, वहां पर आपको रख देना है। ध्यान रखिए जो बेलपत्र की डंडी है वह जल जहां से नीचे जाता है उस तरफ होनी चाहिए और आपका मुख जो है उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए। अब आप भगवान शिव की आराधना करते हुए बाबा से निवेदन करें, अपनी कामना को कहें। मान्यता है कि इस उपाय को करने से आपकी कामना महादेव सावन के माह में अवश्य ही पूर्ण कर देंगे। दोस्तों, यदि उपाय अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।